आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे किस तरीके से आईटीआई के जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होने जा रहे हैं वो क्या प्रोसेस रहेगा, कैसे आईटीआई के एग्ज़ाम होंगे। तो आपको यहाँ हम बता दें कि जो इंजीनियरिंग ड्राइंग है, इंजीनियरिंग ड्राइंग है वो अब ऑनलाइन उसका भी पेपर होगा। और यहाँ पे आपको हम बता देंगे आईटीआई की जो परीक्षा है अगस्त में सारे सवाल होंगे ऑब्जेक्टिव, हर सवाल के दो दो अंक होंगे, कंप्यूटर में बनाया जाएगा ड्राइंग का पेपर। तो क्या इसका प्रोसेस रहेगा, क्या प्रोसेसिंग होगा, आपको बताते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो आईटीआई के जो सभी एग्ज़ाम होंगे वो अगस्त माह में आपके एग्ज़ाम हो जाएँगे। इसके पश्चात आपको यहाँ बता दें कि जो आईटीआई का जो पेपर है जिसमें हम इंजीनियरिंग ड्राइंग की अगर बात करते हैं तो सबसे जटिल और कठिन पेपर इसी का होता है। तो उसमें आपको बता दें कि जो यहाँ पे पेपर होगा आपका वो ऑनलाइन होगा और ऑब्जेक्टिव वाले इसमें क्वेश्चंस आएँगे और कुछ आपको पेंट दे दिया जाएगा, उसमें आपको कुछ क्वेश्चंस आपको ड्रॉ करने भी होंगे, बनाने भी होंगे। साथ ही आपको यहाँ बता दें कि जितने भी आईटीआई के ट्रेड हैं वो इंजीनियरिंग के तहत आने वाले trade like that fitter, electrician, mason, diesel, mechanical आदि ट्रेड, इन सब के चारों विभाग जितने भी सब्जेक्ट हैं, थ्योरी, वर्कशॉप कैलकुलेशन, एम्प्लॉयबिलिटी और इंजीनियरिंग ड्राइंग, सब ऑनलाइन पेपर होंगे practical को छोड़ के। इसके बाद मैं आपको यहाँ बता दूँ कि जो ट्रेड थ्योरी है इसमें आपके थर्टी एट प्रश्न पूछे जाएँगे। ट्रेड थ्योरी में थर्टी एट प्रश्न पूछे जाएँगे और हर सवाल यहाँ पे दो दो अंक के होंगे। जितने भी पेपर हैं आपके सबके जो सवाल आएँगे उनके जो मार्किंग होगी वो दो दो अंक के आपको नंबर दिए जाएँगे। इसके पश्चात वर्कशॉप कैलकुलेशन आपके छः छः प्रश्न पूछे जाएँगे, वो बारह नंबर के अंक होंगे। इंजीनियरिंग ड्राइंग उसमें भी आपके छः छः प्रश्न पूछे जाएँगे जो भी आपके बारह बारह अंक होंगे। इसके पश्चात एम्प्लॉयबिलिटी जो है, यहाँ पे आपको एम्प्लॉयबिलिटी में ध्यान देना होगा। यहाँ पे आपके पच्चीस सवाल पूछे जाएँगे जो आपके पचास अंक के होंगे और इस प्रकार पूरा पेपर आपका जो टोटल होगा वो एक सौ पचास अंक का होगा। ठीक है फ्रेंड्स, और आपको यहाँ बता दें कि वर्ष 2014 से आईटीआई की जो परीक्षा पैटर्न है उसमें लगातार बदलाव किया जा रहा है। 2014 में जो एग्ज़ाम होते थे वो लिखित पैटर्न के अकॉर्डिंग किए जाते थे। इसके पश्चात 2015 में ओएमआर बेस पर पेपर होने लगे और अब आप 2022 में जो एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो फिर से change कर दिया गया है और यहाँ पे जो ऑनलाइन एग्ज़ाम दिए जाएँगे। तो I hope आपको पूरी वीडियो समझ में आई होगी और किस तरीके से आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम देना है। इसके लिए ऐसी वीडियोस के लिए आप बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट को इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए।